यहाँ पर हम देखिएगा, आज हम आपको बताने वाले हैं कक्षा बारह के लिए लेसन वन का जो आंकिक प्रश्न का जो सेक्शन है उसके लिए इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, यानी कि आंकिक प्रश्न के लिए इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट हम आपको सारे के सारे फॉर्मूले आपको बताने वाले हैं। तो देखिए, सबसे ज्यादा दिक्कत ये आ रही है कि आपको कि फॉर्मूले बनते कहाँ से हैं और छांटे कहाँ से जाते हैं। जो चैप्टर जो होता है वहाँ से थ्योरी में से हम जो फॉर्मूले बनाते हैं उनको मैं आपको दिखा दूं। यहाँ पर देखिएगा, एक एक करके हम हर चैप्टर बाई चैप्टर, हर टॉपिक बाई टॉपिक से कुछ क्वेश्चंस उठाएंगे जहां से आपको पता चलेगा कि फॉर्मूला आएगा कहाँ से। देखिएगा, जैसे कि पहले ही यहाँ पर एक कूलाम, कूलाम के नियम में हमने वैद्युत धारा, वैद्युत आवेश, ये सारी चीजें आपसे पढ़ी थी। तो ये वैद्युत धारा यानी कि आई बराबर क्या हो जाएगा, Q upon T। तो यहीं से यदि मैं यहां से कहूं Q का मान निकालने लगूं तो Q बराबर क्या हो जाएगा, Q बराबर हो जाएगा I T। तो यहां से दो फॉर्मूले बन गए। एक आवेश की मात्रा, किसी चालक पर यदि हम आवेश की मात्रा आपसे पूछने लगे, आवेश की मात्रा क्या होती है, तो Q बराबर फॉर्मूला होता है एन ई। जहां पर E क्या होता है, E बराबर होता है 1.6 गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम। ये आपका क्या हो जाएगा, आवेश की मात्रा हो जाएगी। ओके, चलिएगा, अब यहाँ पर ये आपका क्या निकल के आया है, ये यहाँ पर आपका Q निकल के आया है, ठीक। और ये आपका Q बराबर I T हो गया, ये Q बराबर एन ई हो गया। ओके, चलिएगा, यहाँ से आगे की बात की जाए तो देखिए, हमेशा याद रखिएगा इलेक्ट्रॉन पर जो आवेश होगा वन ई होगा, यानी कि माइनस वन पॉइंट सिक्स गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम आवेश होता है। ऐसे ही यदि प्रोटॉन की बात की जाए तो प्रोटॉन पर कितना, ये धनात्मक 1.6 गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम आवेश होता है। और अल्फा कण, यहां से ध्यान से समझ, अल्फा कण पर जैसे नॉर्मली बोलते हैं ना कि अल्फा कण पर जो आवेश होता है वो इलेक्ट्रॉन का दोगुना होता है, नहीं, प्रोटॉन का दोगुना होता है, क्योंकि ये पॉजिटिव में टू ई होता है, ठीक है, पॉजिटिव में टू ई, यानी कि इसका दो गुना बोले तो दो गुणा वन पॉइंट सिक्स गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस। यदि हम इसको सॉल्व कर देंगे सोलह दूनी बत्तीस, यानी तीन पॉइंट दो गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम, इतना आ गया। ठीक है, बात समझ में आई या नहीं आई? तो यहीं से आपका देखिए कूलाम का नियम हमने पढ़ा था, तो कूलाम का नियम से हम वैद्युत बल निकालते हैं। तो वैद्युत बल, वैद्युत बल का जो फॉर्मूला बनेगा वो क्या हो जाएगा, F बराबर, F बराबर one upon four pi epsilon zero Q one Q two upon R square, ये हो गया। ओके, चलिएगा, अब यहीं से आपसे पूछ ले कि ये one upon four pi epsilon zero क्या होता है भाई, इसकी ये जो वैल्यू है कितनी, नौ गुणा दस की पावर नौ न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम स्क्वायर, इतनी होती है। ओके, तो ये यहां से कभी कभी क्या टिक मार्क में क्वेश्चन पूछ लेगा कि one upon one upon four pi epsilon zero का मान बताओ, इसका मान कितना होता है, इसका मात्रक बताओ, ठीक है, इस तरीके से पूछ लेगा। यहीं से कभी-कभी ये जो एप्सिलॉन ज़ीरो है इसका विमीय सूत्र आपसे पूछेगा तो ये है, क्या है, M minus one L minus तीन टी। देखिए मैं लिख दे रहा हूं एप्सिलॉन ज़ीरो का एम माइनस वन एल की घात माइनस तीन टी की घात चार और ए की घात दो, ये आपका क्या हो जाएगा, इसका विमीय सूत्र हो जाएगा। यदि हम एप्सिलॉन ज़ीरो का मात्रक, एप्सिलॉन ज़ीरो का मात्रक की यदि मैं बात करूं तो मात्रक क्या होता है, मात्रक इसका एप्सिलॉन ज़ीरो का जो सीजीएस मात्रक, तो नॉर्मली देखिए यहीं से आपका बनेगा, क्योंकि इसका मात्रक ये है, हम इसका मात्रक निकालें, इसका उल्टा कर दीजिएगा, कूलाम स्क्वायर प्रति न्यूटन मीटर स्क्वायर, ये इसका मात्रक हो जाएगा। ओके, चलिएगा यहां से आपका, यदि आपसे के पूछ ले, के के क्या है, परावैद्युतांक, परावैद्युतांक, परावैद्युतांक की वैल्यू आपसे पूछने लगे तो एप्सिलॉन अपॉन एप्सिलॉन ज़ीरो बराबर के एफ अपॉन एफ एम, यानी कि ये क्या है, ये है माध्यम में और ये है निर्वात में, ठीक है, इस तरीके से आप निकालोगे, ठीक है। आगे देखिएगा, ये देखिए यहाँ पे भी दे रखा है ना, किसी माध्यम में विद्युतशीलता बट्टे निर्वात की विद्युतशीलता के अनुपात को हम उस माध्यम का परावैद्युतांक कहते हैं, ठीक है, इस तरीके से निकाला जाएगा। अब हम कूलाम से नियम के अनुसार हम कुछ वैद्युत क्षेत्र की तीव्रताएं निकालते हैं, तो वो कैसे निकालते हैं देखिएगा, यहाँ पर आपको आगे मिलेगा, आ, ये आ गया वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, ई बराबर फॉर्मूला आप लगाओगे एफ अपॉन क्यू, ये आपका वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फॉर्मूला हो गया। मात्रक यदि यहां से पूछेगा तो न्यूटन प्रति कूलाम इसका ये मात्रक हो जाएगा, ठीक है। अब यहीं से यदि इसका विमीय सूत्र पूछने लगे तो देखिएगा विमीय सूत्र, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का विमीय सूत्र क्या है, एम एल टी की घात माइनस तीन ए की घात माइनस वन, ये इसका विमीय सूत्र हो गया। ओके, चलिएगा यहीं से आपसे यदि कभी भी पूछ ले कि ये जो आ, ये फॉर्मूला है इसका वैद्युत बल यानी कि वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता के आधार पर हमको क्या चाहिए, वैद्युत बल चाहिए, वैद्युत बल, तो F बराबर क्या हो जाएगा, क्यू ई, ठीक है। यदि इसका वेक्टर रूप आ जाए तो F आपका यहाँ पर वेक्टर है और यहाँ पर E भी आपकी वेक्टर है, लेकिन Q आपका क्या है, स्केलर क्वांटिटी है यानी अदिश राशि, ठीक है। एक यदि कोई यहाँ पर आवेश रखा हुआ है, ये आवेश है Q, और इससे R दूरी पर यहाँ पर कोई दूसरा बिंदु है P, और यहाँ पर मेरे को वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता चाहिए, तो उसका फॉर्मूला क्या है, one upon four pi epsilon zero Q upon R square. मात्रक इसका यही रहेगा न्यूटन प्रति कूलाम। ओके, बाकी आपको सारी चीजें पता है। यदि आपसे ऐसे कोई रिंग, वलयाकार कोई यहाँ पर रिंग है, यानी कि कोई आवेश को एक वलय यानी कि एक रिंग के रूप में दर्शाया गया है, उसके केंद्र से, उसके अक्ष से केंद्र से जो दूरी है उसके बिंदु पर यदि वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता आपसे पूछने लगे तो ये कितनी हो जाएगी, E बराबर one upon four pi epsilon zero Q X. याद रखिएगा यहाँ पर Q X upon A square plus X square का होल पावर तीन बट्टे दो, ये हो गया। ओके, चलिएगा नीचे आ जाते हैं हम। देखिएगा आपसे और बहुत सारी चीजें जैसे कि वैद्युत द्विध्रुव, इलेक्ट्रिक डाइपोल, ये ये निकालेंगे हम, कैसे निकालेंगे? वैद्युत द्विध्रुव का आघूर्ण, इसको हम बोलेंगे वैद्युत द्विध्रुव का आघूर्ण, वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, ये निकलेगा कैसे? P बराबर Q into two L. इस फॉर्मूले को याद मत रखिएगा, Q into two L, two L को हमेशा याद रखिएगा, ये बीच की दूरी होती है। क्या है ये? वैद्युत द्विध्रुव के दोनों आवेशों के बीच की दूरी है और दोनों में से कोई भी एक आवेश यहाँ पे लिया जाएगा, उसके साथ उन दोनों आवेशों के बीच की दूरी की यदि हम मल्टीप्लाई कर देते हैं तो क्या निकल जाता है? वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण निकलता है। ओके, इसका यदि विमीय सूत्र, इसका मात्रक होता है भाई कूलाम मीटर, मात्रक इसका कूलाम मीटर, और इसका विमीय सूत्र एल टी ए, ये इसका विमीय सूत्र हो गया। ओके, चलिएगा आगे की बात की जाए तो आगे देखिएगा, किसी वैद्युत द्विध्रुव के कारण अक्षीय स्थिति में, ध्यान से समझ लीजिएगा, अक्षीय स्थिति में, अक्षीय स्थिति में, अक्षीय स्थिति में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता E बराबर कितना? One upon four pi epsilon zero two P upon R Q. ये P वही है वैद्युत द्विध्रुव का आघूर्ण, वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण है, इस चीज को याद रखिएगा। ठीक है, ये अक्षीय में था। अब पूछ लेगा वैद्युत द्विध्रुव की निरक्षीय रेखा में किसी बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निरक्षीय स्थिति में होगा तो वहां पर टू पी था, इसमें केवल एक पी है। वहां पर, यहाँ पर यदि यहाँ पर मैं two P upon R Q लगा दूं तो ये अक्षीय हो जाएगा और पी अपॉन आर क्यू आ जाएगा तो ये आपका निरक्षीय स्थिति हो जाएगी। ठीक है, आगे देखिएगा, आगे की बात चलते हैं। बल आघूर्ण क्या है? बल आघूर्ण आपसे पूछने लगे तो बल आघूर्ण का फॉर्मूला टॉ, टॉ बराबर P E sine theta. P आपको वैद्युत द्विध्रुव पड़ता है, वैद्युत द्विध्रुव का आघूर्ण। ई क्या है? वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। ये क्या है कि वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, यानी कि वैद्युत क्षेत्र की दिशा से कोई वैद्युत द्विध्रुव थीटा कोण बनाते हुए रखा है तो टौ बराबर पी ई साइन थीटा इस्तेमाल करेंगे। यहाँ से ही इसका क्या बन जाता है, आगे कई कंडीशन है लेकिन कंडीशन आपके उसमें नहीं है, तो ये है यहाँ से इतना ही ये फॉर्मूले बनेंगे। तो कितने फॉर्मूले हो गए, लगभग लगभग पंद्रह के लगभग ये फॉर्मूले हैं। इनको आप कर लोगे तो इन्हीं के आधार पर आपके सारी चीजें कंप्लीट होने लगती हैं, ठीक है। तो ये आपको करना है, और तो बाकी कुछ बचा नहीं है यहाँ पे, और भी बहुत सारे सवाल हैं तो इनको हम कराएँगे कल, ठीक है। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। वीडियो को लाइक करके शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और हाँ अभी तक फ्री बैच आपने ज्वाइन नहीं किया है तो वो ज्वाइन कर लीजिएगा, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। ओके, चलिए।